Hello everyone, welcome to Prep IAS। आप सभी का Prepp IAS पे स्वागत है। Friends, UPSC civil service examination target year 2023 की Preparation के लिए Prepp IAS ने daily guidance प्रोग्राम स्टार्ट किया है और इस प्रोग्राम में हम आपको डेली बेसिस पे टारगेट्स बना के दे रहे हैं, आपका डेली प्लान बना के दे रहे हैं। तो इन टारगेट्स को आपको कंप्लीट करना है डेली बेसिस पे और इस तरह से आपका प्रीलिम्स और मेंस का syllabus टाइमली खत्म हो जाएगा। ओके, अब देखो इस प्रोग्राम में Monday to Friday early morning हम आपको टारगेट्स प्रोवाइड करते हैं, पूरा दिन होता है उनको कंप्लीट करने के लिए, और फिर नाइट में 10 बजे, रात में 10 बजे इन्हीं टॉपिक्स पे बेस्ड कुछ क्वेश्चंस आपको अटेम्प्ट करने को मिलेंगे हमारे टेलीग्राम चैनल पे। तो इससे आपको कॉन्फिडेंस मिलेगा और ये आप फील कर पाओगे कि आपकी Preparation राइट डायरेक्शन में है या नहीं है। ओके, अब देखिए सैटरडे संडे कोई भी टारगेट हम नहीं देते हैं क्योंकि वीकेंड्स हमने रिजर्व किया हुआ है फॉर रिवीजन एंड बैकलॉग को आप क्लियर कर सकते हो। तो इस वीक के ये आखिरी टारगेट्स हैं, तो सैटरडे संडे कोई भी टारगेट्स आपको नहीं मिलेंगे। तो थोड़े से ज़्यादा टारगेट्स मैं आपको दूंगा क्योंकि पूरे दो दिन हैं, पूरे तीन दिन का है, पूरे तीन दिन है कवर करने के लिए। तो भाई environment एंड disaster management ये लेके चल रहे हैं। तो भाई environment के लिए शंकर IAS की बुक को हमें रेफर करना है बट सेलेक्टिवली। तो पहला टारगेट होगा इन्वायरमेंटल इम्पैक्ट असेसमेंट, काफ़ी छोटा चैप्टर है, इसको करिए। Then biodiversity chapter number 9 ये करना पड़ेगा। ओके, इसको भी कर लीजिए, काफ़ी छोटा है। Schedules of wild life protection act 1972, केवल इसका फर्स्ट पेज करना जहां पे शेड्यूल्स के बारे में बताया गया है। जो पूरा लिस्टिंग है ना एनिमल्स की, वो हमें नहीं देखनी है, केवल फ्रंट पेज, तो पेज नंबर 139 है ना, केवल ये वाला आपको देखना है, बाकी पूरा चैप्टर आप स्किप कर सकते हो। ठीक है, तो वो एनिमल्स स्पीशीज जो न्यूज में है केवल वही हमें आ, ध्यान में रखनी होगी और वो Current अफेयर में आ जाता है, तो यहां से मत करना। Then plant diversity of India, तो इसमें ये दोनों पोर्शन कर लो और ये कर लो।
बस बाकी आप छोड़ सकते हो, ठीक है। तो ये आपको करना पड़ेगा और टाइम है तो पूरा भी कर लो, आपके ऊपर डिपेंड करता है क्योंकि केवल 9 पेजेस हैं, बट अगर आपको सेलेक्टिव होना है तो ये 4 जो टॉपिक्स हैं ये आप कर लीजिए, ठीक है। इसके अलावा disaster management में एक तो पार्ट 1 था जो मेरा पहला टारगेट था, अब उसको कंप्लीट कर लो, disaster management in India. And जो नेक्स्ट टॉपिक है नेचुरल हैजार्ड्स इन इंडिया, ये भी 2 पार्ट में करेंगे, ये थोड़ा सा लेंदी है, ओके। तो इसको आपको कंप्लीट करना होगा, क्या-क्या हैजार्ड्स होते हैं, उनको कैसे आप दूर कर सकते हो, प्रिवेंट कर सकते हो, वो सब यहाँ पे करना पड़ेगा, ओके। तो ये मेंस का टॉपिक है, तो ये टॉपिक्स आपको प्रिपेयर करने हैं, ओके। कहाँ से करोगे, या तो इस बुक को रेफर कर लो, otherwise value added material net पे आराम से मिल जाएगा और इसी को प्रीफर करो, इसमें अच्छे से आपकी प्रिपरेशन हो जाएगी, अपने खुद के नोट्स बना लो, ओके। न्यूज़पेपर करना ही करना है, तो बस यही टारगेट्स हैं जो आपको आ, पूरे करने होंगे, ओके। और फिर अगले टारगेट्स मैं आपको दूंगा मंडे को। तब तक के लिए all the best, good bye and जय हिंद।